सभी माता बहनों को मेरा नमस्कार और मैं हूं कोयल और ये हैं मेरे पति राहुल जी। तो आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं कि हमें सेक्स मतलब Pregnant होने के लिए सेक्स करने के बाद हमें कितनी देर तक लेटना चाहिए। तो मतलब आ, इस आगे की बातें मेरे पति बताएंगे कितनी देर तक लेटना चाहिए और कितनी देर तक नहीं।
हेलो गाइस, नमस्कार। जैसे कि अभी आपको मेरी वाइफ ने बताया कि अगर आपको Jaldi pregnant होना है तो सेक्स करने के कितनी देर बाद आपको लेटने चाहिए और किस तरीके से आपको लेटना चाहिए, सबसे बड़ी बात ये है। तो गाइस, मैं आपको वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ी सी चीज़ें बताना चाहूँगा, तो आप थोड़ा सा गौर से सुनिएगा और दिल पे बिल्कुल मत लीजिएगा, ठीक है। देखिए, पहले तो मैं अपनी वाइफ के बारे में बताता हूँ कि जो मेरी वाइफ है वो तीन महीने की pregnancy के अंदर है और हमारी शादी को एक साल हो चुका है और हमें इतनी जल्दी pregnancy हुई है जिसका हमें अंदाज़ा नहीं था। तो कुल मिला के अपनी लाइफ अभी अच्छे से चल रही है, ठीक है। और इसी बीच दिक्कतें वहाँ पर हो रही हैं कि बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जो Pregnant नहीं हो पा रही हैं, उनको दो दो साल हो चुके हैं शादी के, तीन साल बाद हो चुके हैं शादी के, लेकिन अभी तक कोई बच्चा नहीं हो पा रहा। तो यार ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम से महिलाओं को कितनी दिक्कत होती होगी ये चीज़ें हम समझ सकते हैं, क्योंकि हमारे आस पड़ोस में बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जिनकी शादी को काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है लेकिन वो अभी तक माँ नहीं बन पाई हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसी गलतियाँ होती हैं, अगर आप उनको सुधारती हैं तो आप जल्दी से जल्दी माँ बन जाएंगी। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखती हैं तो आप पक्का पक्का इस वीडियो से बिल्कुल निराश होकर नहीं जाएंगी और अगले ही महीने आपकी pregnancy होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो मैं आशा करूंगा सभी बहनों से कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे ज़रूर और इस वीडियो को कहीं भी कट नहीं करेंगे। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। अब देखिए, अगर आपको Jaldi pregnant होना है तो उसके कई सारे कंडीशंस होते हैं, अगर आप उनको फॉलो करेंगी तो आप पक्का इस महीने Pregnant हो जाएंगी। देखिए, जैसा कि अभी आज आपका क्वेश्चन था कि Jaldi pregnant होने के लिए सेक्स करने के कितने देर बाद तक आपको लेटे रहना चाहिए, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी सही क्वेश्चन है और ये जो आपको जो टाइम पीरियड है ये कम से कम पंद्रह मिनट का होना चाहिए। सेक्स करने के बाद आपको पंद्रह मिनट तक ऐसे आराम से सीधे लेटे रहना चाहिए, ठीक है। और इसी में एक बड़ा सा टॉपिक भी आ जाता है कि किस तरीके से आपको क्या पोजीशन होनी चाहिए, जो आप सेक्स पोजीशन होनी चाहिए जिसमें कि आपका जो पानी है वो बाहर ना निकले, क्योंकि जिससे बच्चा बनता अगर वही बाहर निकल जाएगा तो बच्चा कैसे बनेगा, ठीक है। तो सीधी बात है, आप सीधे लेट के आराम से एकदम नॉर्मल पोजीशन में ये काम कर सकते हैं और बाकी आप भी समझवाल हैं कि किस तरीके से करना चाहिए कि जो आपका पानी ना निकले, क्योंकि पानी ही सब कुछ है, उसी से बच्चे बनते हैं, ठीक है। और दूसरा एक और सवाल यहाँ पर निकल कर आता है कि यार जैसे कि कुछ लोगों को ज्ञान नहीं होता, बहुत सारे कमेंट करते हैं लोग कि पीरियड मिस होने के, सॉरी पीरियड बंद होने के कितने दिन बाद हमें सेक्स करना चाहिए, या ऐसा कौन सा वो सही दिन होता है जिसमें कि अगर आप सेक्स करेंगे तो आपकी pregnancy जल्दी हो जाएगी। तो देखिए, वो जो टाइम है वो एक ऐसा टाइम है उसको आपको समझना पड़ेगा।
नॉर्मली अगर आपका जो पीरियड है वो एक तारीख को आते हैं, पाँच तारीख को बंद होते हैं, ये सभी के अलग अलग हो सकते हैं, किसी के दो दिन में बंद हो सकते हैं, किसी के तीन दिन में। नॉर्मली आप ये लगा लीजिए अगर आपके किसी भी तारीख को पीरियड आए और जब भी वो पीरियड बंद होते हैं लास्ट टाइम, उस दिन को छेक कर दो दिन बाद अगर आप ये सेक्स करते हैं तो Pregnancy के चांस ज़्यादा होंगे। और आप 48 48 घंटे के गैप में तीन बार ये चीज़ें कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप दिन में दो बार करें या आज किया कल कर दिया परसों कर दिया, नहीं, कम से कम 48 घंटे के बाद आपको करना होगा और आप बहुत Jaldi pregnant हो जाएंगी। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो देख के काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी या आपको थोड़ी सी भी लगा कि हमने आपको जो जानकारी दी वो सही जानकारी है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए love you to all, bye bye.